हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Neelam's tips and vlog में। गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ Rui ki batti banane के बहुत आसान से तरीके बताऊंगी। इसमें मैं आपको पांच तरीके बताने वाली हूँ रुई की बत्ती बनाने के, क्योंकि अलग-अलग तरीके से हमारे धर्मों में बत्तियों का यूज होता है। तो मैं आज पांच तरीके आपको बताऊंगी जिससे आप रुई की बत्ती बहुत आसानी से बना सकते हो। और दिवाली आ रही है, दिवाली पर बहुत सारी रुई की बत्तियां लगती हैं, तुलसी पूजन आ रहा है, इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें रुई की बत्तियाँ बहुत सारी लगती रहती हैं। तो बहुत आसान तरीका मैं बताऊंगी जिससे बहुत सारी बत्तियां मिनटों में ही आप बना सकते हो। तो वीडियो अगर ज़रा भी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं किस तरह से हम पांच तरह की अलग अलग रुई की बत्तियां बनाते हैं और बहुत आसानी से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सो गाइस, ये पहला मेथड है जिससे हम रुई की बत्ती बना रहे हैं। इसके लिए हमने थोड़ी सी कॉटन अपने हाथों पे ली है। उसके बाद अगरबत्ती की जो स्टिक होती है वो हमने बीचों बीच में रखकर इस तरह से इसको राउंड कर दिया है और ये हमारी रुई की बत्ती बनकर तैयार हो गई है। आपको जो अगरबत्ती होती है, अगरबत्ती का मसाला निकाल देना है, बस उसके अंदर का जो स्टिक है वो स्टिक आपको लेना है, क्योंकि स्टिक थोड़ी खुरदरी होती है, खुरदरी स्टिक का आपको यहाँ पर यूज़ करना है, इसलिए हम अगरबत्ती की स्टिक को यूज़ करते हैं। और थोड़ी सी कॉटन लेकर बस बीच में आपको अगरबत्ती की स्टिक को रखकर इस तरह से राउंड कर देना है एक डायरेक्शन में, और बस उसके बाद हल्का सा लेफ्ट राइट घुमाना है और आपको आपको अगरबत्ती की जो स्टिक है उसे खींच लेना है। इस तरह से आप देख सकते हो बहुत आसानी से सुंदर सी बत्ती बन जाती है और बहुत कम रुई में आप अच्छी से सुंदर सी बत्ती बना सकते हो। आप जितनी चाहे उतनी पतली बत्ती तैयार कर सकते हो, जितनी चाहे उतनी लंबी और जितनी चाहे उतनी छोटी बत्ती आप तैयार कर सकते हो। ये पहला मेथड मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हाथों में इस तरह से थोड़ी सी रुई को लेना है, बीच में आपको अगरबत्ती की स्टिक को रखकर इस तरह से हल्का सा राउंड कर देना है। थोड़ा सा मैंने हल्के हाथों से इसको पकड़ा है, तेजी से इसको नहीं पकड़कर घुमाना वरना बत्ती टाइट हो जाएगी और स्टिक से निकलेगी नहीं। तो हल्का सा इसको घुमा देना। इस तरह से पहला मेथड से हमारी रुई की बत्ती बनकर तैयार है गाइस। अब मैं आपको सेकेंड मेथड बता रही हूँ। इसके लिए थोड़ी सी कॉटन को आपको किसी खुरदरे सरफेस पर रखना है, हल्का सा खुरदरा सरफेस होना चाहिए। मैंने यहाँ पर रेड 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 कलर का कपड़ा डाल रखा है, वो थोड़ा सा खुरदरा, उसके ऊपर मैंने कॉटन को रखकर उसके बीच में मैंने स्टिक को रखकर बस तीन या चार राउंड घुमाया और हमारी ये बत्ती बनकर तैयार हो गई। आप फिर से देख लीजिए, इस तरह से थोड़ी सी कॉटन आपको लेनी है और बस आपको स्टिक को बीच में रखकर इस तरह से दो या तीन राउंड घुमा देना है। बस हमारी बत्ती बनकर तैयार हो गई। और पतली बनाना चाहें तो और भी पतली बत्ती आपको आराम से बन सकती है और जितनी लंबी बनाना चाहें उतनी लंबी बत्ती बन सकती है। बस आपको इसको घुमाने का मेथड ध्यान देना है, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में आपको इसको घुमाना है। जैसे कि आप देख सकते हो, बस इसको मैं अपनी तरफ घुमा रही हूँ, बस एक ही डायरेक्शन में दो तीन बार मैंने घुमाया और हमारी बत्ती बनकर तैयार हो गई। इसको निकालते समय आपको स्टिक को एक बार लेफ्ट एक बार राइट इस तरह से घुमा कर आपको स्टिक को खींच लेना है और आपकी बत्ती बनकर तैयार हो जाती है। अब मैं आपको छोटी बत्ती बनाकर दिखाती हूँ।
ये देखिए गाइज, मैंने थोड़ी सी छोटी बत्ती बनाई क्योंकि कुछ चीज़ों में हम बहुत छोटी छोटी बत्तियों का यूज करते हैं। कई बार आटे का दिया बनाते हैं, उसमें बहुत छोटी छोटी बत्तियों का यूज करते हैं। तो आप इससे भी छोटी बत्ती बना सकते हो, इससे भी पतली बत्ती बना सकते हो। तो जितना चाहे आप लंबी छोटी बत्ती आप आराम से तैयार कर सकते हो। थोड़ी ही देर में बहुत सारी बत्तियां बनकर तैयार हो जाती हैं। अगर आपको लगता है पूरे घर को डेकोरेट करने के लिए बत्ती बनाने की जिम्मेदारी सिर्फ आप ही के ऊपर है तो आप इसको बहुत आराम से और हैप्पीली ईजिली कर सकते हो। तो ये देख सकते हो बहुत सारी हमारी कॉटन की जो है बत्तियां बनकर तैयार हो गई हैं और बड़ी ही प्यारी सुंदर बत्तियां, सीधी सीधी बत्तियां हमारी बनकर तैयार हुई जैसे हम मार्केट से लेकर आते हैं। सो गाइज, अब मैं काजल बनाने के लिए बत्ती आपको दिखाऊंगी। काजल बनाने के लिए आपको कैसे बत्ती बनानी है। तो काजल का जो दिया हम जलाते हैं दीपावली पे, उसके लिए हम मोटी और लंबी बत्ती बनाते हैं। तो थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में आपको रुई लेना है काजल की बत्ती के लिए। तो मैंने रुई को लेकर इसके ऊपर अगरबत्ती की वही स्टिक रखी है और इसको हल्के हल्के से हाथों से मैं राउंड घुमा रही हूँ, अपनी तरफ घुमा रही हूँ, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में घुमाना है। तो इस तरह से घुमाने के बाद आप देख सकते हो हमारी काजल के लिए बहुत अच्छी मोटी और लंबी बत्ती बनकर तैयार है। अभी ये देखने में आपको यहाँ से पतली लग रही है, पर ये मोटी और लंबी बत्ती है जिससे हम काजल बनाएंगे। आप चाहें ज़्यादा क्वांटिटी में काजल बनाना चाहते हैं तो बत्ती को और मोटा भी बना सकते हो और लंबा भी बना सकते हो। तो ये हमारी तीन तरह की बत्ती बनकर तैयार हो गई गाइस। अब मैं आपके साथ फूल बत्ती बनाकर आपको दिखाऊंगी। फूल बत्ती यानी कि जो गोल वाली बत्ती होती है जिसको हम दिए के बीचों बीच में रखते हैं और बस टिप पर जला देते हैं और हमारा दिया बहुत अच्छे जलता रहता है। आप देख सकते हो इस तरह से थोड़ी सी रुई को लेकर आपको फैला देना है। उसके बीच में आपको थोड़ी सी रुई की गोल पोटली बनाकर बीच में रख देनी है और इस तरह से चारों तरफ से आपको पोटली जैसा बनाकर इसका इस तरह से आपको शेप तैयार कर लेना है और इसके टिप को थोड़ा सा दूध लगाकर टाइट कर देना है जिससे दोबारा खुलेगा नहीं। आप देख सकते हो हमारी ये फूल बत्ती भी बनकर तैयार हो गई है और ये बहुत आसानी से खड़ी हो जाती है। जलाते समय आपको एक्स्ट्रा एफर्ट डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और आप इसको आराम से दिए में रखकर जला सकते हो। मैं दोबारा से आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से थोड़ी सी रुई के गोले बना लेने हैं और थोड़ी सी रुई को फैलाकर उसके बीच में रुई का गोला रख देना है और चारों तरफ से इसको पोटली के जैसा लपेट लेना है। ये देखिए पोटली के जैसा इसको लपेट लेना है और उसके बाद थोड़ा सा हम दूध लगा लेंगे। दूध लगाकर हम इसका जो टिप है उसको टाइट कर देंगे। ये देखिए, और बहुत ही लंबी नोक वाली हमारी ये फूल बत्ती बनकर तैयार हो गई। इस तरह से आप जितनी चाहें उतनी बहुत सारी फूल बत्ती बहुत ही कम समय में बनाकर तैयार कर सकते हो। मैं थोड़ी सी बत्ती आपको और बनाकर दिखा देती हूँ आप, ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। तो ये देखिए, हमने ये दोबारा से इस बत्ती को बनाया है और देख सकते हो कितनी गोल और कितनी सुंदर अच्छी नुकीली बत्ती हमारी बनकर तैयार हो गई है। तो गाइस, चार तरह की मैंने बत्ती आपको बनाकर दिखाया। आप देख सकते हो ये बत्ती थोड़ी सी लंबी है और सेकेंड बत्ती मैंने बनाई है जिसकी लेंथ थोड़ी सी छोटी है। आप इससे भी छोटी, इससे भी पतली बना सकते हो। काजल के लिए भी बत्ती हमने बनाई और फूल बत्ती भी हमने बनाई। अब मैं आपको दोहरी बाती बनाने का तरीका बताती हूँ, क्योंकि कई पूजन में हमारे दोहरी बाती का यूज़ होता है और उसे बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो अगर आप अपने हाथों से दोहरी बत्ती बनाना चाहते हो तो आप दोहरी बत्ती अपने हाथों से इस तरह से बना सकते हो। इसके लिए आपको इस तरह से लंबा सा कॉटन लेना है। ये देखिए थोड़ा लंबा कॉटन हमने लिया है और इसको इसको पहले आप चाहें अगरबत्ती की हेल्प से राउंड करके इसकी बत्ती बना ले। उसके बाद इसका एक सिरा लेफ्ट की तरफ घुमाएं, एक, एक सिरा राइट की तरफ घुमाएं। आप किसी की हेल्प लेना चाहें तो किसी की हेल्प ले सकते हो। एक सिरा लेफ्ट की तरफ घुमाना है, एक सिरा राइट की तरफ घुमाना है, जिससे इसमें बल बन जाता है। तो आप देख सकते हो इसको मैंने अच्छे से घुमा लिया है। उसके बाद बीचों बीच में मैं फिंगर को रखकर इसको बराबर से इस तरह से ऊपर से पकड़ लूँगी। आप देख सकते हैं तुरंत ही लिपट गई है। थोड़ी ज़्यादा मैंने इसमें बल बना दिया, यानी ज़्यादा घुमा दिया, इससे ज़्यादा लिपट रही, तो इसको आपको इस तरह से पकड़कर बीचों बीच से सीधा कर लेना। अब ये आपकी बत्ती बनकर तैयार है। थोड़ा सा पीछे खुल रहा है तो आप उसको अपने हाथों से बनाकर राउंड कर सकते हो। तो इस तरह से दोहरी बत्ती आप बना सकते हो। तो इसका भी मैं दो तरीका आपको बता रही हूँ। तो एक तरीका मैंने ये आपको दिखा दिया, इस तरीके से बना सकते हो। सेकंड तरीका मैं आपको बता रही हूँ। सेकंड तरीके के लिए इस तरह से आपको थोड़ी लंबी रुई ले लेनी है। उसके बाद इसका एक सिरा आपको राइट की तरफ, एक सिरा ले, लेफ्ट की तरफ घुमाना है और बीचों बीच से आपको इसको काट देना है। बीचों बीच से काटना है गाइस। ये देखिए बीचों बीच में मैंने एक कैंची को रखकर इसको दोनों नोक को पहले पकड़ लिया, उसके बाद मैंने काटा है। इस बात का आपको ध्यान देना है। तो बीच से इसको हम काट देंगे और ये देखिए हमारी बत्ती आपस में लिपट गई है। और इसको दोनों हाथों से हम पकड़कर इस तरह से एक बार फिर लेफ्ट राइट घुमा देंगे, एक सिरा लेफ्ट एक सिरा राइट, और ये हमारी बत्ती बनकर तैयार है। तो ये दोहरी बाती का भी मेथड मैंने आपको बता दिया। सो गाइज वीडियो जरा भी अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत सारी मोटिवेशन मिलती है और आप वीडियो बनाने में हम पूरी मेहनत करते हैं, हमें मेहनत करने में भी अच्छा लगता है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ऐसी ही यूजफुल वीडियो हमेशा देखते रहने के लिए। आपको हमारे बत्ती बनाने का तरीका कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और I hope कि आपको आज का ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताएं। हमारी दूसरी वीडियोज को भी जरूर चेकआउट करें। Thanks watching, take care, bye bye.